जैहिन नमस्कार साथियों MBPSC Mains के पेपर 3 की यूनिट 5 Mathematics को हम completely यूट्यूब पे cover करा रहे थे आज इस सीरीज का ये last lecture होने जा रहा है अभी तक हमने जो है पेपर 5 जो है हिंदी को पूरा complete करवा दिया है यूट्यूब चैनल पर paper 6 के बारे में पूरी हमने information आपको यूट्यूब चैनल पर provide कराई है कि निबंद किस तरीके से लिखना है प्रारूप कैसे लिखना है आपको बनाने कैसे हैं आपके शाष्की पत्र क्या होते हैं circular memorandum ये सारी चीज़ें जो हैं हमने discuss करी हैं जो कि आपको यूट्यूब पर हमने provide करावा दी है अभी तक हम देखते हैं कि आप यहाँ पर यूट्यूब पर अगर आप देखेंगे चैनल पर जाएंगे प्लेलिस्ट पर जाके देखेंगे तो पहला जो लेक्चर है वो आपको दिया गया था कि पार्ट ठेकर है वो पिछले वर्ष के जो किस तरह के question थे और रंडीती क्या रहनी चाहिए कि आपको maths में अगर आप देखोगे कि तीस में से तीस number आप अच्छे से score कर सकते हो इसमें आपके number कटते नहीं है ठीक है तो अगर आपका answer सही है आपने process सही लिखिए तो आपको पूरा full number marking हो जाती है और ये एक जो है वो काफी benefit आपको दे जाता है बाकी experience के comparison में जिनका maths सोड़ा सा weak रहता है या फिर उनको maths में डर रहता है ठीक है सबसे पहले अगर हम देख रहे हैं तो हमने numbers को पूरा complete किया था फिर हमने equations and factors जिसको समी करा है गुरंखंड बोलते हैं ये Hindi और English दोनों में lecture available है फिर साथ में देखेंगे प्रतीशयत हमने percentage पढ़ा हमने profit and loss compound interest, simple interest cover किया ratio and proportion पढ़ा हमने probability के दो parts देखे questions हमने पहले basics देखे और advanced भी question देखे उसके और साथ में ही आपका mean median mode जो है वो भी हमने cover किया था तो आज ये जो है last lecture रहने वाला है इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं अभी तह हम discuss कर रहे थे आपसे ही हमने सांखे की जो आपका statistics होता है उसको हमने बताया था कि आपका जो data रहता है उसको किस तरह से collect करते हैं और वोस data की किस तरह से processing होती है यहाँ पर आपने केंदरी जो central tendency के measures देखे थे जिसमें आपको mean median mode जो है हमने मध्य मध्य क्या और बहुलक पढ़ा था किस तरीके से निकालना है इसके पूरा जो इसके पहले वाला वीडियो है उसमें हमने याद कर लिये थे सारे steps ठीके किस तरह से निकलेगा direct method कैसे होगी assumed mean कैसे होगा median कैसे निकालते हैं यह सारे जो methods से हमने याद तक कर लिये थे पूरे step wise लिखके तो वो lecture भी आप देख लीजिएगा variance हमने पढ़ दिया था आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है आपका प्रादर्श के प्रकार मतलब sampling के बारे में यह जो है पूरा lecture रहने वाला है तो sampling के बारे में आपको question जो है mostly theoretical question आएगा आपको यहाँ पर mathematics का कोई formula नहीं लगने वाला है तो theory जैसा है हमें उसके ways समझने है कि types of sampling क्या होती है और sampling क्या होती है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इसके पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि English Medium और Hindi Medium का online course MPPSC का हमारे पास में available है तो आपको कुछ नहीं करना आपको सिफ description box में जाके application को download करना है जहां से आप जाके इस पूरे course को देख सकते हैं अगर आप English Medium की हम बात करें तो यहां पर आप जाके देखेंगे कि जब आप content store में जाएंगे तो आपको mains में around 150 videos जो है वो cover हो चोके हैं जिसमें से paper 1 जो आपका geography है उसमें आपकी world geography complete हो गई है आपकी Indian geography चल रही है आपकी water management वगरा जो है वो आपका खता मो चुका है paper 3 की हम बात कर सकते हैं तो paper 3 में आप देखेंगे कि unit 1 और unit 2 cover हो चुकी है physics और biology mathematics हमने जो है application और youtube पे दोनों में साथ में पढ़ाई हुई है ठीक है आज जो है हम शुरुवात करते हैं किसकी sampling की sampling की बात करनी है हमें तो sampling का अगर आप देखेंगे कि पहले sampling का मतलब क्या होता है आपको पहले ये समझना होगा ठीक है ये जो content है वो English medium में रहेगा content English में है पर हम पूरी बाते हिंदी में करेंगे आपको सब जो है अगर हिंदी मेंडियम के students है उनको भी चीज़े समझ में आएंगी ठीक है sampling का मतलब क्या होता है अब देखो सबसे पहले क्या होता है कि हम जब भी कोई data क्या करते हैं data collect करते हैं तो उसके लिए आपको क्या होता है किस से data collect करें इतनी large amount of population है अब इतने सारे लोग में से आपको कुछ data collect करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अलग-अलग तरीके होते हैं उसके कि आपको कैसे करना है जैसे हम देख रहे थे कि COVID आया था COVID के टाइम पे क्या हुआ कि वैक्सीन को हमें क्या करना था टेस्ट करना था जो आपकी वैक्सीन से वो टेस्ट करने के लिए अब लोग चुने जाने थे तो वो किन पे ट्राइ करें इतनी सारी population पे तो हम अपनी वैक्सीन लगा नहीं सकते थे टेस्टिंग के लिए तो वहाँ पे क्या है कुछ चुनिंदा लोगों को लेके आया जाता है अब उनका चुनाव कैसे होता है उनको हम सिलेक्ट कैसे करते हैं यही एक तरीका होता है इसको हम क्या बोलते हैं सैंपलिंग बोला जाता है कि मतलब जब लारजर population involved रहती है कही भी डेटा कलेक्शन के लिए तो हमें क्या करना रहता है कि उस population को लेके हम क्या करते है conclusion निकालते हैं उनमें से कुछ-कुछ लोगों को चुन के ठीक है तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सैंपलिंग का मतलब क्या होता है सैंपलिंग इसा selection of subset ठीक है of a larger population यहाँ पे आपको देखना है कि जब भी larger population रहेगी उसमें से हमें लोगों को चुनना है किसी भी डेटा के लिए चाहे vaccine लगवाना हो ठीक है चाहे अगर आप देख रहा हो कि OBC population है हमारे यहाँ पे अभी case चल रहा है OBC का OBC का चल रहा है तो आपको देखना है कि OBC population में कितने लोगों को actual में reservation मिल चुका था उसके लिए आपका पास में predefined subset बन गया अब उसमें से आप उनका data लोगे ठीक है तो यहाँ पे क्या है कि जब larger population रहती है तो आप वो कैसे लोगे आप पहले मद्रप्रदिश देखोगे MP की लोगों में फिर आप देखेंगे कि general category यह है OBC यह है SC, ST यह है आपने पहले categories डिवाइट करी फिर categories में से आपने OBC को लेके आए अब OBC में से किन को मिल गया किन को नहीं मिला फिर ऐसे करके division हुआ तब जाके आपके पास में final outcome निकल के आया कि कितने लोगों को reservation मिला है ठीक है तो इस तरीके से यही जो method रहती है इसमें different different तरीके से method होती है इसी चीज को हम क्या बोलते है data scientist जो लोग रहते है data scientist जो data science रहता है कि आपका पूरा data है उसको किस तरह से sample किया जाए किस तरह से अलग-अलग किया जाए कैसे लोगों को selection किया जाए जिन पे हम test कर पाए यह processing क्या होती है data की यह जो कहलाता है आपका sampling कहलाएगा सबसे पहले अगर हम देखें तो types of sampling जो है हमें पढ़ना है इसमें से आपको mostly 3 marker ही आएगा तो आप उसमें से आप जो है इसमें पूरा sufficient content आपको मिल जाएगा इस lecture में अगर हम बात कर रहे है probability sampling की तो probability sampling का मतलब क्या होता है मतलब एक तरह से systematic sampling होती है systematic sampling मतलब random लोगों को चुनाओ होता है इसमें जिसमें सबकी probability एक जैसी रहती है चुने जाने की probability का मतलब हम क्या समझते थे कि कोई एक event हो रहा है उसके हमें outcomes जो है वो total outcomes पता है और favorable तो हम उसमें से select कर ले दे थे कि कितने लोगों का favorable outcome आएगा या क्या उसकी probability संभावना रहेगी उस event के होने की पर अगर हम बात कर रहे है probability sampling में तो ये क्या है एक sample based theory रहेगी जिसमें probability के अनुसार क्या किया जाता है sampling की जाती है कोई भी लोगों में randomly हमने उठा रहे हैं कोई group है उनको बांट दिया फिर उस group में से randomly उठा रहे हैं तो ये क्या है एक probable और systematic रहती है और non probability sampling क्या कहलाती है non probability sampling में हम क्या करते है sample को choose करते हैं यहाँ पर probability की theory नहीं लगाई जाती randomly जो है यहाँ पर नहीं होता है यहाँ पर कुछ context से है suppose अगर मैं आप से बोलूँ की कोई जो लोग है आपको देखना था कि income किसकी 50,000 से जादा है महीने की तो आपने अपने परवसी से पूछा कि उसके पहचान में है क्या कोई लोग तो उनने चार लोगों के नाम बता दिये तो ठीक है चार लोगों में मिल गए फिर आपने मामा चाचा से पूछा कि किसकी आपके पहचान में से जादा है 50,000 से उनके नाम बता दिये तो इस तरीके से आपके पास में डेटा आ गया तो ये एक probable data नहीं था आपके पास में ये random selection नहीं कर रहे थे आपके पास में पूरा group available नहीं था आपने context का use किया पर आपके पास में data तो finally आ गया तो ये क्या कहलाएगा आपका non probability sampling कहलाता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगर हम पहले बात करते हैं कि इसकी probability sampling की तो probability sampling में पहले जो आएगा वो आपका क्या कहलाएगा random sampling कहलाता है अब random sampling का मतलब क्या होता है random sampling का मतलब हो जाएगा कि कोई भी आगर आप देख रहा हो यहाँ पे इस पूरे concept को हम picture से ही समझ सकते हैं आपको क्या देख रहा है यहाँ पर यह population थी लोग थे लोगों में से आपको क्या करना था पांच लोगों का चुनाप करना था तो आप देखेंगे कि इतने सारे लोग हैं और इतने सारे लोगों में से पांच लोग चुनने हैं हमें तो यह क्या हो जाएगी हमारी probability की random sampling हो जाएगी मतलब हर इंसान की चुने जाने की probability यहाँ पर क्या होगी सेम होगी होगी 20 अगर student है हमारे पास में 20 student में से 2 student को चुनना है तो हर student की probability चुने जाने की सेम होगी यहाँ पर ठीक है 1 by 20 1 by 20 सबका सबका बराबर कहसर है कि ये भी select हो सकता है ये भी select हो सकता है तो ये क्या कहलाता है random probability sampling कहलाती है ठीक अगली sampling में चलते हैं अगली sampling क्या कहलाती है आपकी stratified sampling पहला समझ में आ गया random sampling क्या होता है 3 marker में आपको लिखना है यही ऐसे dots आप बना दोगे image बना दोगे तो भी आपका काम चल जाएगा साथ में आप इसकी theory लिख दोगे कि randomly इसको select किया जाता है बहाँ पे हर candidate की select होने की probability क्या होती है सेम होती है अगला आ जाता है क्या आपका stratified sampling stratified sampling का मतलब यह हो जाता है कि आप क्या करोगे particular ratio में लोगे अगर मैं बात करूँ कि मेरी class है इस class में 40 लोग है 40 लोगों मैंसे मेरे को 4 लोग चुनने हैं जिसमें से 3 लड़के होने चाहिए एक लड़की होनी चाहिए ठीक है तो आप इसको stratified मतलब sheets में माट दो sheets में माट दो का मतलब क्या हो जाएगा आप सब population में कर दो अब class है तो class में 2 gender होंगे एक male होगा एक female होगा आपने male को अलग कर दिया female को अलग कर दिया तो आपको पता चला है कि male का कुछ ratio था female का कुछ ratio था उसमें से आपने क्या कर दिया? 3 to 1 में selection कर लिया इसका मतलब क्या हुआ आपने जो भी आपके पास population था उसको आपने sub-population में बाटा और फिर आपने उसका selection किया तो ये क्या हो जाएगी आपकी stratified sampling कहलाती है ठीक है अब यहाँ देखिए ये पूरी एक particular class थी इसमें से मेरे को चार लोगों को लेना था ठीक है तो आपने देखा कि इतनी जो है ये green color के आपके male members है yellow color के female members है तो आपने क्या किया उसमें से सबकी probability सेम है तो हमने उनको चुनाव कर दिया yellow वालों की देखे तो उनकी probability सेम रहेगी हर woman को अगर इतनी देखो आप यहाँ पे कि 1,2,3,4,5,7,7,9,10,11,12 12 female है 12 female में से एक female चुनना है तो हर female को चुनने की probability क्या रहेगी सेम रहेगी ठीक है तो आपने क्या किया population को sub population में बाटा और वहाँ से आपने क्या किया उनका चुनाव किया जहां पे हर population के member के पास में चुने जाने की probability क्या थी सेम थी तो यह क्या कहलाएगा हमारा stratified sampling कहलाता है अगले में आते हैं अगला क्या हो जाएगा आपका cluster sampling हो जाएगा cluster sampling में क्या हो जाएगा पूरी entire population को हम अलग-अलग subgroup में बाट देंगे अभी हमने क्या किया था stratified में stratified में हमने sub divisions में बाट दिया था ठीक है दो अलग-अलग male female हो गए आपकी पर अगर आपका कुछ इस तरीके का data है कि वहाँ पर लोग अलग-अलग तरीके के हैं बहुत जाद़ डाइवर्सिफाइड हैं तो हम उनको अलग-अलग categories में बाट देते हैं subgroups में बाट देते हैं और उन में से फिर हम selection कर लेते हैं उनका अब cluster sampling में जैसे आप देखो कि अगर suppose मैं आपके इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में आप देख रहे कि कितनी सारी languages बोली जाती हैं अब उन में से आपको चुणना है कोई लोगों को ठीके तो आप कहले क्या करोगे ये पूरी आपकी population थी आपने ये येलो वाली क्या कर दी आपकी English speaking population हो गई Hindi speaking ये हरी वाली हो गई नीली वाली आपकी तमिल तेलगू हो गई ठीके यहाँ पर ये जो है आपकी बांगला हो गई ठीके तो चार आपने अलग-अलग languages के cluster बना दिये subgroup बना दिये अब इन में से आप चुन सकते हो तो आप यहाँ पर क्लस्टर पहले बन गए cluster बन गए तो मतलब यहाँ पर आपके जब भी आप लोगों को चूज करोगे तो हर cluster में से एक particular लोग को चुनने की probability क्या होगी same होगी ठीके तो आपने यहाँ पर क्या किया आप इन में से और दो cluster को चुन लो या जो भी आपको लोग चुनना है यहाँ से एक एक करके चुन सकते हैं ठीके यह आपकी क्या क्या लाएगी यहाँ पर cluster का cluster select कर लिया तो यह क्या हो जाएगा आपका cluster sampling कहलाता है अगला क्या हो जाएगा आपका अगला हो जाएगा आपका systematic sampling systematic sampling में क्या होगा एक कोई भी rule कोई भी rule लगा लो कि अगर आपकी class में 50 बच्चे हैं तो 50 के 50 एक line में खड़े हो गए तो आप उसमें लगा लो कि हर 4 बच्चा पहले 4 ले लो फिर 8 वा फिर 12 वा फिर 16 वा फिर 20 वा इस तरीके से आप कर लो या आप ये कर लो कि आखरी से मतलब 7 फिर 7 फिर 7 मतलब कोई fixed pattern में आप randomly उनको लेते जाओ तो ये क्या हो जाएगा एक systematic तरीका हो जाएगा तो ये आपका क्या हो जाएगा कि every ninth element या every fifth element ये आपके सारे एतने सारे लोग थे आपको किसी को चुनना था तो आपने देख लिया कि हर छटवा आद में आजाए हर पांचवा आद में आजाए इस तरीके से आपने क्या कर लिया उसको select कर लिया तो ये क्या हो जाएगी आपकी systematic sampling कहलाती है समझ गए आपको ये जो notes है telegram channel पर मिल जाएंगे हमारे वेहांश institute के सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको यहाँ पर सिफ चीजों को समझ लेना है समझ लेना है अपने pen कागश लेके बैठना है और आपको उसको अपने भाशा में लिख लेना है चाहे आप English medium के हो चाहे आप Hindi medium के हो दोनों के लिए चीज़े तो सेम ही रहेंगी समझा हम Hindi में रहें तो ये दोनों चीज़े आपको समझ में आ रही होगी अब देखिए multi-state sampling क्या होते है multi-state sampling में देखो जैसे cluster sampling थी cluster sampling में हमने क्या कर दिया हमने सब को group में mark दिया था और वो बांटने के बाद में हमने क्या कर दिया दो cluster को चुल लिया था अब इसी में आप stages बना दो इसी में आप stages बना दोगे तो क्या हो जाएगा आपने चार अलग-अलग subgroups बनाए थे उन में से दो group को चुना और उन group में से आपने लोगों को चुन लिया ठीक है तो यह क्या हो जाएगी आपकी multi-stage sampling कहलाती है ठीक है काफी easy है यह चीज आपको सिर्फ यह समझना है कि data का collection किया जाता है कैसे किया जाता है कहां से लोग चुनेंगे किस तरीके से आप खोदी पताईए ना कि अगर vaccine के लिए testing करने थी तो कौन लोग आगे आने वाले थी किस तरह से चुना जाना था यह सारी चीज़ें क्योंकि देखिए कभी भी आप कोई भी data को collect करते हैं तो रहेंगे आपके अपको कोई medicine check करनी थी ठीक है कि वो कैसे work कर रही है तो आप उसमें से सभी को लोगे आप बच्चों को भी लोगे बड़ों को भी लोगे मेल को भी लोगे female को भी लोगे तब जाके आप अपना product जो है मार्केट में उतार पाऊगे समझ में आ रहा है अग अगर हमें चाहिए रहता तो हमें sampling की जरूरत होती है मतलब एक वे है क्या कर सकते है data collect करने का अब non probability sampling देखिए non probability sampling का मतलब क्या हो जाएगा कि जिसमें आपकी probability नहीं रहेगी ठीक पहली क्या हो जाएगी convenience sampling convenience sampling का मतलब क्या हो गया कि जो लोग ज्यादा असानी से मिल जाए convenient रहें ठीक है अगर मैं बोलूं कि यहां पर हमारा जवलकुर में center है हमें कुछ students जो है चाहिए जिनकसे हमें कुछ survey x y z कोई form भरवाना है ठीक है तो हम अपने आस पास के लो पांच लोगों को बोल दिया छे लोगों को यह मेरे पहचान के थे ठीक है तो यह छे लोगों को मैंने चुल लिया तो यह क्या हो जाएंगे मेरे convenience के सबसे data collection में part ले लेंगे ठीक है फिर अगला क्या हो जाता है voluntary sampling voluntary sampling का मतलब क्या हो जाता है कि जिसमें लोग खुद से आ data देने के लिए अब जैसे suppose मैं यहाँ पे बोल दूगी suppose कि हमें XYZ कोई content बनाने में help चाहिए help चाहिए आपकी तो मैं आपसे बोल दूँ कि आप अपने resume वगरा भेज दीजिएगा तो यहाँ पे आप resume भेज रहे हो खुद से ठीक है खुद से अपना data भेज रहे हो कि हम जो हैं इसके लिए तैयार हैं हम इसमें help करा सकते हैं तो यह क्या हो जाएगी आपकी voluntary sampling हो जाएगी अब जैसे देखिए यह पूरी इतनी population थी यह पूरी population थी इस population में आप देखेंगे ठीक है यह आपकी पूरी population थी इसमें से मैंने आपको बोला यह blue वाला मैं था ठीक है मैंने बोल दिया कि मुझे कोई data वगेरा help चाहिए है तो आप आगए ठीक है यह आगए यह आगए यह खुद से आगए यह इनका selection हो गया तो यह क्या कहलाएगी आपकी voluntary sampling कहलाएगी ठ इंपोर्टेंट रहेगी आपको अच्छे से याद रखना है थ्री मारकर मैं आपसे snowball sampling के बारे में पूछा जा सकता है snowball sampling का मतलब होता है कि मैंने क्या किया मेरे को data चाहिए था यह नीला वाला मैं था ठीक है मैंने आपको बोल दिया कि मेरे को data चाहिए है तो मैंने अपने परिचत से बात करिए तो यहाँ पर यह जो brown वाले थे यह दोनों यह मेरे पहचान के लोग थे मैंने बुला कि आप मेरे को ऐसे लोग लाके तो जिनकी salary 50,000 से जादा है उनसे मेरे को बात करनी है उनसे कुछ seminar करना है जो भी बात है ठीक है तो अब इनके परिचत में जो भ दिख रही थी उस population में मैंने क्या कर लिया ऐसे लोगों को collect कर लिया इसमें snowball sampling का मतलब क्या हो जाएगा कि आपने क्या किया अपने पहचान वालों से मतलब कि आपने other participant जो है उनसे का use किया final set बनाने के लिए ठीक है तो यह क्या कहलाता है आपका snowball sampling कहलाता है अभी तक जो ह है पहली क्या हो जाएगी probability sampling हो जाएगी दूसरी क्या हो जाएगी non probability sampling कहलाती है अब यहाँ पर probability sampling का आपने देख लिया था कि sample जो है simple random होता है systematic होता है stratified होता है cluster होता है ठीक है जिसमें आपने देखा था कि simple random में क्या कर रहे थे हम randomly लोगों को choose कर रहे थे systematic sampling में क्या हो रहा था कि हर second हर fourth हर sixth ऐसा जो है odd number हो गया इस तरीके से system चल रहा था stratified में आप क्या कर रहे थे stratified में आपने क्या कर दिया सब groups में बाट दिया था उसमें से लोगों को चुल लिया था यहाँ पे और clustered sampling का मतलब क्यों हो गया था कि हमने उनके cluster को शुन लिया था उनको बना के ठीक है और साथ में ही जा बाकी की sampling जो की non probability में आती जिसमें convenience हो जाएगी voluntary हो जाएगी आपकी snowball हो जाएगी ठीक है judging sampling हो जाएगी यह सारे आपके sampling के methods हो जाते हैं ठीक आपको difference पूछ सकता है कि sampling की में क्या क्या difference है तो यह आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा जिसमें आप पता सकते हो कि probability sampling का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर probability की theory लगती है non probability sampling theory में probability नहीं रखती है यहाँ पर पूरा जो है हमारे context वगरा इन सब पे depend करता है चीज़े random sampling method होती है यह इसको non random बोलते है ठीक है इसमें research जो है वो conclusion पे निकल आते हैं यहाँ पर आपको exploratory होता है कि आप explore कर रहे हो बस लोगों को यहाँ पर आप देखोगे कि long time लगता है probability theory में क्योंकि लोग आपको लेके आना है बाहर से और यहाँ पर easy data collect हो जाता है क्योंकि आपके सबके पैचान मेरते हैं ठीक है तो इस तरीके से क्या किया है हमने probability की यह sampling theory होती है इसको हमने types of sampling को cover किया आपको sampling के यह पूरी चीज़े cover हो गई है आप सिर्थ क्या करेंगे अपना एक pen copy म में इसके notes को लिख लेंगे साथ में यही notes जो है वो आपको विहांश institute के telegram channel में available हो जाएंगे ठीक है हमारे पास में Hindi medium English medium दोनों का course available है main scale अब 90 दिन बाकी है तो हमारी test series जो है वो चल रही है वो आप जो है online अपने घर बैठे भी test दे सकते हैं तैयारी कर सकते हैं साथ मे आपको अगर यह जो हमारे प्रयास हैं वो सही लग रहे हैं अच्छे लग रहे हैं तो अपने दोस्तों तक इनको share करिए हमने पूरे हिंदी पूरा paper 56 और पूरी mathematics को YouTube पे cover करवा दिया गया है थैंक यू